नींबू की हस्त बहार प्रत्येक किसान का एक सपना है। nimboo ki bagavani करने वाले सभी किसान चाहते हैं कि उनके बाग में मार्च, अप्रैल और मई में नींबू आए। उस समय नींबू का बहुत अच्छा भाव होता है, लेकिन क्या यह मुमकिन है, क्या यह संभव है, ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। उत्तर भारत के इस क्षेत्र में जिसमें मैं रहता हूँ, वहाँ पर बहुत सर्दी पड़ती है और असमय वर्षा यानी जो सितंबर का महीना है उसमें वर्षा होने से इसका सिस्टम कुछ गड़बड़ा जाता है।
के ऊपर है और
अगर जनवरी फरवरी में पाला पड़ गया तो बहुत अधिक प्रॉब्लम होती है। और ये हस्त बहार की जो फल है ये लगभग ना के बराबर होता है। फिर भी किसान का काम है कोशिश करते रहना, कोशिश करिए। चूँकि यह ट्रॉपिकल रीजन का फ्रूट है, फ्रूट है जहाँ पर के गर्मी अधिक पड़ती है। किसान साथियों, ये जो पौधा है ये मेरा आ, सितंबर 2020 में लगाया था मैंने, साई सरबती का पौधा है, देखिए मेरे से ऊपर तक चला गया। इसमें अभी कोई भी मैं फल नहीं ले रहा। पिछले साल कुछ पौधों में पांच वैरायटी CCRI की मैंने लगाई हैं। कुछ पौधों में जैसे NRCC 8 और फूले सरबती में इसमें एक एक पौधे में फल आया था, बहुत अच्छा फल आया था। क्यों आया था ये मुझे भी पता नहीं, बाकी कहते हैं कि ये बीजू पौधे हैं और बीजू पौधे में पाँच साल में फल आता है। मुझे बहुत से किसानों के फ़ोन आते हैं और व्हाट्सएप पर भी मैसेज आते हैं कि मैंने ताव दिया था, जो हस्त बहार की फसल है उसमें हम सितंबर के महीने में ताव लगाते हैं। सबको पता है, जैसे मैंने ये खेत में बुहाई कर रखी है, पेड़ के चारों तरफ गहरी जुताई कर देते हैं और जो इसकी भोजन की जड़ें होती हैं, जो कैनोपी के पास यहाँ पर जो जड़ें होती हैं उनको काट देते हैं गहरी जुताई कर, जिसे हम जाला कहते हैं। उसके बाद ये हम कम से कम कम से कम 10 दिन और 20 दिन तक हमें ऐसी स्थिति में पौधों को रखना चाहिए। इससे पौधा डोरमेंट की सिचुएशन में आ जाता है, यानी सुसुप्ता अवस्था में चला जाता है। उसे पता है कि अब मेरा मालिक मुझसे फल लेना चाहता है। उसके बाद 20 दिन बाद हम इसमें एक नाली बनाते हैं और नाली बनाकर खाद देते हैं। किसान साथियों, मैंने कई बार बता दिया कि खाद की कितनी मात्रा होती है। जो मात्रा मैं बता रहा हूं ये पाँच साल के पौधे के लिए है, लेकिन आपको अपनी मिट्टी टेस्ट कराकर ये देखना चाहिए, जिस भी चीज़ की इसमें मात्रा आपके यहाँ अधिक हो उसकी मात्रा किसी एक्सपर्ट से पूछकर कम कर लें। ऐसा नहीं कि आंख बंद कर जो मैं बता रहा हूँ वो डाल दें। पाँच वर्ष के पौधे के लिए गोबर की खाद 40 किलोग्राम और अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट है तो वो 10 से 15 किलोग्राम भी बहुत रहेगी। डीएपी साढ़े चार सौ ग्राम, पोटास जो एमओपी होता है, जो लाल रंग का होता है। जो एमओपी होता है वो साढ़े चार सौ ग्राम, सिंगल सुपर फास्फेट 200 ग्राम जिसमें सल्फर होता है, और यूरिया भी 200 ग्राम। इसके अलावा जिंक सल्फेट लीजिए आपको 50 ग्राम और 50 ग्राम ही मिलाइए उसमें मैग्नीशियम सल्फेट। इन सबको एक जगह मिलाकर कैनोपी के पास जो नाली बनाई है उसमें डालिए और उसे डालकर मिट्टी से ढक दीजिए और तुरंत आपको फ्लड से पानी लगाना है। ध्यान रहे, फ्लड से पानी लगाना है और ये पानी पाँच-पाँच दिन के अंतराल पर तीन बार लगाना है जहां पर गर्मी बहुत पड़ती हो। तीन बार जब पानी लगाएंगे उसके 20 दिन बाद आपके पौधों में देखना फूल खिलने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि इसमें पुरानी टहनियों पर फूल आते हैं। यहाँ तक तो सब ठीक है, लेकिन जैसा हम सोचते हैं ऐसा नहीं होता। अब क्या हुआ कि जैसे ही ताव लगाने के 10 दिन बाद या 15 दिन बाद बारिश हो गई, या उसने खाद लगाया बारिश हो गई एकदम से, और बारिश इतनी लंबी चली कि वो 5-5 दिन बाद नहीं लगा सका। मतलब ये है कि कुछ लोग जिनका ताव ठीक से नहीं आ पाया या जो ताव नहीं लगा सके और ये काम अक्टूबर तक शिफ्ट हो गया, वो लोग क्या करें। जैसा कि कुछ भाई मुझे लिखते हैं कि मैंने ताव मैंने बाद में दिया और फिर बारिश होती रही और थोड़े-थोड़े फूल आने लगे हैं, मैंने खाद भी लगा दिया। अब वो क्या करें, उनके लिए ध्यान से सुनिए। देखिए, आपको ये कार्य अगर विश्वास हो तो करिए और थोड़े पौधों में करके देखिए, चूंकि जरा सी भी गड़बड़ हुई ऐसे आपका नुकसान भी हो सकता है। उसके लिए मैं जिम्मेदार नहीं हूं, मैं केवल आपको एक सलाह दे रहा हूं, आप इसे कर कर देख लीजिए। <clears throat> इसमें आपको क्या करना है कि जब आपके थोड़े-थोड़े फूल खिलने लग जाएं और फिर बारिश का मौसम आ जाए, उसके बाद आप ये करिए कि इसमें आप एक लीजिए एनपीके बारह इकसठ जीरो पाँच ग्राम प्रति लीटर और एक गोदरेज का डबल पीजीआर आता है, रेगुलेटर जिसे बोलते हैं, उसकी मात्रा लीजिए दो एम एल पर लीटर। इन दोनों को मिलाकर स्प्रे कीजिए। ये क्या करेगा, पौधे में जो आपकी जो वृद्धि है, पौधों की जो वेजिटेटिव ग्रोथ है उसको कम करेगा और फूल इंड्यूस करने की कोशिश करेगा। उसके चार दिन बाद बीएसएफ का एक लिहोसिन आता है, लिहोसिन पीजीआर होता है, उसको आप लिहोसिन को डेढ़ एम एल पर लीटर लेकर पहले स्प्रे के चार दिन बाद एक और कर दीजिए। तो ये पौधे में फूल निकालने के लिए पौधे को उत्तेजित करेगा और आपके फूल आएंगे। किसान साथियों, ये थी मेरी एक छोटी सी प्रस्तुति हस्तबहार पर है, लेकिन फिर भी सबके पौधे एक से नहीं हो सकते, सबके पास एक सा मौसम नहीं होता। अगर किसी भाइयों ने गुट्टी वाले पौधे लगा रखे हैं और उनके पौधे तीन वर्ष या चार वर्ष के हैं तो वो इस खाद की मात्रा को आधी कर दें, यानी तीन और चार साल के पौधों में जो मैंने खाद की मात्रा बताई है उसको आधी कर दें और बाकी सभी रखें। किसान साथियों, ये थी मेरी एक छोटी सी प्रस्तुति कि असमय हस्त बहार या समय वाली हस्त बहार के लिए खाद प्रबंधन और फूल निकालने के लिए आपको क्या-क्या स्प्रे करने हैं। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।